Morning student, chapter 7 diversity in living organism, subject science. Today we will discuss about the topic of five kingdom. First Monera, second Protista, third Fungi, fourth Plantae, five Animalia. हमारी अर्थ के अंदर अबाउट दस करोड़ के आसपास अलग अलग टाइप्स के प्लांट, अलग अलग टाइप्स के एनिमल पाए जाते हैं, ठीक है। उनमें से सत्रह लाख क्या है अलग अलग टाइप की स्पीसीज को भी हम क्लासीफाइड करेंगे। तो इन ऑर्गेनिज्म को किसके बेस पे क्लासीफाइड करते हैं कि उनकी सिमिलैरिटीज़ क्या है, उनमें कौन कौन सी सिमिलैरिटीज़ है, उनमें कौन कौन सी डिसिमिलैरिटी है और उनका किससे इंटर रिलेशन है, ठीक है। Firstly discuss of Monera. They are unicellular organism, they do not have definite nucleus, their mode of nutrition may be autotrophic या हेटरोट्रोफिक। फॉर एग्जांपल अमीबा और बैक्टीरिया। मोनेरा का मतलब यूनिसेलुलर का मीन क्या होता है, जिनकी बॉडी एक सेल से बनी होती है, ठीक, और इनमें कोई डेफिनेट न्यूक्लियस नहीं पाया जाता है। इनमें क्या है, न्यूट्रिशन ऑटोट्रोफिक भी हो सकती है, हेटरोट्रोफिक। ऑटोट्रोफिक क्या है, जो अपना भोजन खुद प्रिपेयर प्रिपेयर करते हैं, और हेटरोट्रोफिक क्या होता है, जो अपना भोजन खुद नहीं प्रिपेयर कर सकते, वो दूसरे living organism पे, दूसरे living organism पे डिपेंड होते हैं। फॉर एग्जांपल अमीबा और बैक्टीरिया। तो बैक्टीरिया क्या है, जी जितनी भी बैक्टीरिया है वो प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म में आते हैं। प्रोकैरियोटिक क्या होता है, जिनकी, जिनका साइज बिल्कुल स्मॉल होता है, उनमें किसी प्रकार की कोई न्यूक्लियस या किसी प्रकार की ऑर्गेनेलीज प्रेजेंट नहीं होती। तो सारे जितने भी बैक्टीरिया है वो कौन सी में आएंगी, प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म में आएंगे। Protista, they are unicellular. Unicellular क्या होती है, जिनकी बॉडी एक सेल से बनी होती है। They have definite nucleus, इसके अंदर डेफिनेट न्यूक्लियस होते हैं। Their mode of nutrition में भी ऑटोट्रोफिक भी हो सकता है और हेटरोट्रोफिक। ऑटोट्रोफिक में क्या होता है, जिन जो अपना भोजन खुद प्रिपेयर कर सकते हैं, हेटरोट्रोफिक जो अपना भोजन खुद प्रिपेयर नहीं कर सकते। For example unicellular algae, algae आपको पता है ना, जो अपना भोजन खुद प्रिपेयर कर लेती है। उसके बाद में आते हैं फंगी, मतलब इनके अंदर सिमिलैरिटीज़ है ज़्यादा, इनके अंदर डिफरेंस भी नहीं है। फंगी क्या होती है, they are unicellular. Unicellular वही सेम बात, जिनकी बॉडी एक सेल से बनी होती है। They are eukaryotic organism. मैंने बताया था कि जो बैक्टीरिया है वो सारे प्रोकैरियोटिक में आएंगे, यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म में आएंगी फंगी, मतलब जितने बच के बैक्टीरिया को छोड़ के सारे यूकैरियोटिक में आएंगे। यूकैरियोटिक का मतलब क्या होता है, जिनकी बॉडी का साइज बिल्कुल लार्ज होता है और क्या होती है, इसके अंदर न्यूक्लियस भी प्रेजेंट होता है और जितनी भी ऑर्गेनेलीज होती है हमारी बॉडी के अंदर, चाहे वो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, राइबोसोम, लाइसोसोम, जितनी भी ऑर्गेनेलीज है वो सारी इसके अंदर प्रेजेंट होती है। उसके बाद में आता है प्लेंटी। प्लेंटी क्या होता है, they are multi cellular.
मल्टी सेलुलर मतलब क्या है? जिनकी बॉडी बहुत सारी सेल से बनी होती है। अब आपको पता है प्लांट होगी, हम ह्यूमन होगी, उनके अंदर एक सेल से थोड़ी नहीं बनी होती है उनकी बॉडी, बहुत सारे सेल से बनी होती है। प्लांट के अंदर भी बहुत सारी सेल होती है। यूकैरियोटिक में आएंगे, आपको पता ही है कि यूकैरियोट बैक्टीरिया सारे प्रोकैरियोटिक में आएंगे और सारे जितने बैक्टीरिया को छोड़ के यूकैरियोटिक में, यूकैरियोटिक का मतलब जिसका साइज बड़ा होता है, जिसके अंदर सारी ऑर्गेनेलीज, न्यूक्लियस सब कुछ प्रेजेंट होता है। ऑटोट्रोफ क्या होता है? जो अपना भोजन खुद बना सकते हैं। They use chlorophyll for photosynthesis. आपको पता है ये किसकी हेल्प से अपना भोजन प्रिपेयर करता है? फोटोसिंथेसिस का। और क्लोरोफिल जो पत्तों को क्या है, पिगमेंट होता है, जो पत्तों को क्या है, ग्रीन कलर प्रोवाइड करवाता है। अगला एनिमिलिया। एनिमिलिया क्या है? मल्टी सेलुलर। आपको पता है कि उनकी बॉडी भी क्या है, एक सेल से नहीं बनती, बहुत सारी सेल से बनती है, मल्टी सेलुलर हो गया। यूकैरियोटिक बता ही दिया। They are heterotrophic. Heterotrophic क्या है? एनिमल खुद तो भोजन बनाने से रहे तो वो दूसरे पे living organism पे डिपेंड है, तो वो किस में आएंगे? हिटरोट्रोफिक में, ठीक है। तो इसमें क्या आएंगे? Animals, bird and human.